पैसे से उदोगपती स्री चातर सिंग जी चाजेड छे भाई बैनों में सबसे बड़े हैं अलप अवस्ता में पिताजी का देहंत होने के बाद लगभग सारा भार इनके उपर आ गया यह तो उनकी मा का देहंत लगभग पौने तीन वर्ष पुर्व करोना काल में हुआ मा की मौत सवाविक थी इस समय बुजर्गों की मावाफ की कद्र और उनके परिवार में घट रही है पर अबवाद वन अधरनिये चातर सिंग जी ने अपनी मा की अतुलनिये सेवा समय पर दवाई देना चिकिस्सा का प्रबंद खान पान और रख रखाव का पूरा ध्यान रखा मातूसरी की सेवा में उन्होंने अपना पूरा समय दिया और बड़ी आत्मियता से उनकी सेवा की मैं अब उनके छोटे भाई आदरनिये टीसी जैन ताराचंजी जैन से दरोत करूँगा कि किरपा भ्राताश्री के बारे में कुछ कहे हैं आदरनिये ताराचंजी जैन परता ही चला जंदकी उसकी कभी भी नहीं उदास होती है ताराचंजी जैन मैं ये मत समझेगा कि मैं बड़ा भाई साब बोलके ये उनको कर रहा हूं इन्होंने जो मा की सेवा की है जो मा की सेवा की अतुल निये इस समय मने बच्चे की तरह जैसे अपने बच्चों की करते सेवा हमारे भाई साब ने मा की इस तरह सेवा की है इसलिए करो कहता हूंना कि आसमा में जिसका अंतनी उसे आसमा कहते हैं जहां में जिसका अंतनी उसे मा कहते हैं तो भाई साब एक बहुत जबदस एकसिडेंट हो गया था जबदस और लग पर बनेगी करो मापाप की सिवा अमानत बनेगी जब होगा तुम्हारे गुणहों का फैसला तो मापाप की सेवा ही तुम्हारी जमानत मैं एक और अतीती को बुलाना चाहूंगी, अतीती तो बहुत बड़ा शब्द है, वह मेरे पापा के दोस्त ही है, संगीत की दुनिया में श्रीमान शंशेर शिंग जी की पहचान दिने वाले, उनके गुरु के बाले में मैं बात कर रहे हूं, उनकी उम्र सततर वर्ष है, ना शंशेर शिंग जी की गुरु थे, हर रविवार सुबह उनके ही निवास्तान पे रियाज करवाया जाता है, आप लगबख 50 वर्षों से इसी क्रम में जुड़े हुए हैं, आपने स्वामी विवेकानन शताप्दी परिक्रमा में गीत भी गाया था, इसके अलावा, मादा टेरेसा तथा गुरु नाना की गुरु वानी शंशेर शिंग जी के साथ मिलके उन्होंने बनाई थी, मुंबई, अमेरिका, वदोडरा, बंगलादेश के अलावा, विदेशों और भारत के कई राजियों में उनका अपना संगीत का पर्चम लहरा राया है, तो आईए स्व झाल भारत में फिंगयों में स्विसे अबनाँ, इजल शणे राज हो दो कि झाल